Hello guys, welcome back. तो नेटफ्लिक्स पर एक नई मूवी रिलीज हुई है जिसका नाम है Kathal, जिसमें एक एमएलए है और उसके दो पंद्रह पंद्रह किलो के कटहल जो है वो चोरी हो जाते हैं और उन कटहलों को ढूंढने के लिए लग जाती है पूरी की पूरी पुलिस प्रशासन। अच्छा, अब इसमें भी एक ट्विस्ट है और वो ये है कि कटहल ढूंढते ढूंढते ये पूरा जो केस है ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग का बन जाता है। इसके अलावा ये मूवी फैमिली एंटरटेनर है, दो जगहों पर गाली है, but that will be fine. तो आज का review शुरू करते हैं with two positive and one negative point. Positive number one, acting. Sanya Malhotra की इस मूवी में the best performance. Vijay Raaz का स्क्रीन टाइम कम था लेकिन जितना भी था मैजिकल था और मुझे ऐसा फील हुआ कि इनको थोड़ा सा और स्क्रीन टाइम मिलना चाहिए था। Rajpal Yadav and Anant Joshi were good. तो ओवरऑल अगर आपको एक बढ़िया परफॉर्मेंस देखनी है तो आप ये मूवी देख सकते हो। पॉजिटिव नंबर टू, एक तो OTT प्लेटफॉर्म्स पे ये फायदा है कि अगर कोई मूवी या सीरीज आपको नहीं पसंद आ रही है तो आप अपनी मन मर्जी के हिसाब से जब चाहे इसको बंद करके बैठ सकते हो और ये सेम लॉजिक जो है वो इस मूवी पे भी अप्लाई होता है। अब चलते हैं नेगेटिव पॉइंट की और नेगेटिव नंबर वन, स्टोरी। तो स्टोरी के स्टार्ट के पंद्रह मिनट में आप या तो इस पूरी मूवी को बंद कर दोगे या फिर आप इस पूरी मूवी को एक बार में देख डालोगे और वो डिपेंड करता है कि आपको ये मूवी शुरू के पंद्रह मिनट में थोड़ी सी लॉजिकल लगेगी या नहीं, क्योंकि यार देखो स्टोरी एक्चुअली चार पांच जगहों से कॉपीड लगती है और स्टोरी में ना कुछ भी हो रहा है, मतलब कि कटहल चोरी का केस जो है वो कोर्ट में लड़ा जा रहा है और ह्यूमन ट्रैफिकिंग का जो केस है वो नहीं लड़ा जा रहा है। और मूवी में जो कॉमेडी है वो थर्टी परसेंट आपको हंसाएगी और बाकी का सेवेंटी परसेंट मुझे थोड़ा सा जबरदस्ती का फील हुआ है। स्टोरी में मुद्दे उठाए हैं जेंडर डिस्क्रिमिनेशन और कास्ट सिस्टम के, बट उतने अच्छे से नहीं, मतलब ये मुद्दे ना ऐसे स्टोरी को टच करके निकल जाते हैं क्योंकि स्टोरी का मेन मकसद है आपको हंसाना, बट जैसा कि मैंने कहा थर्टी परसेंट हंसी आई और सेवेंटी परसेंट जबरदस्ती फील हुई। तो मैं अगर मेरा एक्सपीरियंस शेयर करूं तो मेरे साथ एक्चुअली टोटल ऐसा चार बार हुआ जहां पे मैंने लॉजिक के मारे मूवी बंद ही कर दी, बट फिर मुझे याद आया कि मुझे review बनाना है तो मुझे मजबूरी में ये मूवी देखनी पड़ी। बट अगर एक लाइन में स्टोरी का जिस्ट अगर आपको समझाऊं तो स्टोरी अंदर से थोड़ी खोखली फील हुई। तो जस्ट फॉर द एक्टिंग वाला पार्ट मैं इस मूवी को देना चाहूंगा one point five out of five. और ये मूवी ना मास एंटरटेनमेंट वालों के लिए भी नहीं है और कंटेंट ड्रिवन वालों के लिए भी नहीं है, ये कहीं बीच की मूवी है तो फैमिली के साथ देखना चाहते हो तो देख लो यार। तो ये वीडियो मैं यहीं खत्म करता हूँ। review यहां तक देख ही लिया है तो लाइक, डिसलाइक, सब्सक्राइब कोई ना कोई एक बटन दबा के जाओ। अब मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट review में, तब तक अपना ध्यान रखो। Be awesome, bye bye.